राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। पता नहीं क्यों आज सुबह से मुझे क्या हो रहा है कि आलस उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है। सुबह साढ़े पाँच बजे उठ भी गई थी, बल्कि सवा पाँच बजे, और घर का सारा झाड़ू पोछा भी कर लिया था। बच्चों को स्कूल भी भेज दिया है, लंच वगैरह बना दिया है, नाश्ता वगैरह बना दिया है, खुद का भी कर लिया है। और करीब नौ बजे का टाइम हो रहा था और बिल्कुल आलस उतरने का ना नाम ही नहीं ले रहा था। फिर मैंने क्या किया, मैं पढ़ के सो गई। तो मैं उठी थी सवा दस बजे, सवा घंटे का मैंने रेस्ट लिया। मैंने सोचा थकान की वजह से हो रहा होगा, सोने के बाद ठीक हो जाएगा मूड। अब जैसे ही सवा दस बजे उठती हूँ, घर का काम तो सर पे चढ़ ही गया है, लेकिन आलस उतरने का नाम ही नहीं ले रहा है। जकड़न सी हो रही है हाथों पैरों में। मैंने सोचा चलिए अपनी स्पेशल चाय बना के पी जाती है, क्योंकि जब भी मेरा ऐसा हाल होता है ना तो मैं इसी तरीके की चाय बना के पीती हूँ। रोज़ रोज़ तो नहीं बनाती हूँ इस तरीके की चाय, लेकिन हाँ कभी कभी स्पेशल वे में इस चाय को बना लेती हूँ। पैन में मैंने दूध गर्म करने के लिए चढ़ा दिया है करीब दो कप के जितना, और यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सामान ले लिया है। एकदम कड़क और स्पेशल चाय बना के तैयार करेंगे। कहीं मार्केट में कहीं बाज़ार में ये चाय नहीं मिलने वाली है आपको, ये केवल अनीता के पास मिलेगी या जब आप स्पेशल वे में बनाओगे तब मिलेगी। ये मैंने ले लिया है कि इमाम जस्ता, इसमें थोड़ा सा अदरक ले लिया है, दो लौंग ली है, तीन चार दाने काली मिर्च के लिए हैं, दो हरी इलायची ली है, और थोड़ा सा मैंने क्या लिया है यहाँ पर जावित्री का जो फूल होता है ना, थोड़ा सा छोटा सा हिस्सा उसका मैंने ले लिया है और इसको मैंने बढ़िया सा क्रश कर लिया है, इस तरीके से कूट लिया है। तो ये हमारा एक स्पेशल मसाला बनके तैयार हो चुका है। चलिए आगे का काम देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए दूध भी हमारा गर्म होने लगा है। तो जैसे दूध में हल्का हल्का सा उबाल आना शुरू हो जाएगा, इसमें हम डाल देते हैं एक कप में एक से सवा चम्मच के जितना मेजरमेंट करके चाय पत्ती का डाल देते हैं। टोटली मैंने दो चम्मच की जितनी चाय पत्ती डाली है और चार चम्मच की जितनी मैंने चीनी डाली है, और साथ में मैंने यहाँ पर डाल दिया है तैयार किया हुआ ये अदरक वगैरह का जो पेस्ट बना के तैयार किया था। अब जो मेन मेथड होता है ना, वो होता है चाय को पकाने का। अब मेरी चाय में दूध कम हो चाहे ज़्यादा हो, मैं चाय को बहुत ज़्यादा पकाती हूँ। कभी कभी तो दूध कम होने की वजह से चाय पानी जैसी आपको दिखाई देने लगती है, लेकिन चाय का रंग मुझे लाल ही चाहिए होता है, बढ़िया कड़क, देखते के साथ ही मुंह में पानी आने लगे। तो मैंने यहाँ पर इसमें कम से कम छः से सात उबाल लगा लिए हैं। कहने का मतलब ये है, जैसे मैंने दो कप के जितना यहाँ पे दूध डाला था, अब ये चाय डेढ़ ही कप रह रही है, बहुत अच्छे से कर चुकी है। और देखिए इसका कलर भी कितना मतलब एकदम लाल लाल आ रहा है, है ना। तो मुझे इसी तरीके की चाय पीना पहले से ही पसंद है। अब घर पे तो हम गाय भैंसे रखते थे, वहाँ पे दूध की कमी होती नहीं थी, तो इस तरीके की चाय डेली के डेली बना के पी ली जाती थी। लेकिन यहाँ पे हमें मोल को दूध लेना पड़ता है और उसमें बच्चों का भी देखना पड़ता है, घर में घी भी बनाना होता है, तो बहुत सारे काम हो जाते हैं। तो अपनी चाय चाय के तरीके से पी जाती है, बच्चों को दूध वगैरह दे दिया जाता है। तो चलिए आज ही मैंने अपनी चाय बना के तैयार कर ही ली है। कभी कभी बनाती हूँ, पहले मैंने आपको बताया रोज़ रोज़ नहीं बनाती हूँ। तो दो कप के जितने मैंने चाय बनाई थी और ये डेढ़ ही कप चाय बच रही होगी करीब करीब। मतलब मैंने सोचा अपने हस्बैंड को भी दे दूँगी, लेकिन मेरे हस्बैंड चले गए बच्चों को लेने के लिए। मैंने सोचा चल जब तक वे आएंगे दोपहर के खाने का टाइम भी होता ही जा रहा है, मैं खुद ही पी लेती हूँ क्योंकि ये चाय बहुत टेस्टी लगती है।
थोड़ी सी मैंने ये नमकीन ले ली है और इसको मैंने घर पे ही बना के तैयार किया था। ये रेसिपी आपको बहुत ज़्यादा पसंद भी आ रही है और पसंद क्यों ना आए, रेसिपी नमकीन की बहुत ज़्यादा अच्छी थी। तो मेरी चाय तो तैयार है, ज़रा मैं अपना आलस उतार लेती हूँ।